Hello guys, welcome to Kiwi Kitchen King. आज हम नमकीन काजू बनाएँगे। इसे हम खुरमी भी कहते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं अपनी नमकीन काजू बनाना। इसके लिए इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। दो कटोरी मैदा, वन फोर कटोरी सूजी, आधी कटोरी घी, नमक स्वाद अनुसार, एक चम्मच अजवाइन। एक बड़े बर्तन में मैदा डाल लेंगे, सूजी, घी। अब हम अच्छे से मिक्स करके मौन लगा लेंगे। मौन लग गया है। अब हम नमक और अजवाइन डाल लेंगे, मिक्स कर लेंगे। और अब वाटर का यूज़ करके इसका डो लगा लेंगे। थोड़ा थोड़ा वाटर डालते जाएँगे और डो लगाते जाएँगे। सूजी ऑप्शनल है। सूजी डालने से खुरमी कुरकुरी हो जाती है एकदम मार्केट स्टाइल में, इसलिए हमने सूजी ऐड करी है। अगर आप चाहें तो सूजी ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज स्किप कर दीजिएगा। डो रेडी हो गया है। अब पाँच मिनट इसे रेस्ट करने रख देंगे। डो रेडी हो गया है। अब इसकी हम बड़ी बड़ी लोई बना लेंगे। हमने लोई बना ली है। अब इसे बेल लेंगे। थोड़ा मोटा सा इसे बेलेंगे पूरा। ये हमने बेल लिया है, ये देखिए इतना मोटा। अब हम बॉटल की कैप ले लेंगे और इस तरह से हम हाफ रख के कट करेंगे। थोड़ा सा प्रेस करके इस तरह से हम, ये देखिए ये हमारी खुरमी बन गई है। इसी तरह हम पूरे में बना लेंगे। सारी लोई को बेल कर इसी तरह हम खुरमी का रूप दे देंगे। ये देखिए हमने सारी खुरमी बनाकर रेडी कर ली है। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। कढ़ाई में हमने ऑयल डालकर रख दिया है मीडियम फ्लेम पर हीट होने के लिए। ऑयल हीट हो गया है। अब इसमें हम अपनी खुरमी डाल लेंगे मीडियम फ्लेम पर।
अब इसे कुक होने देंगे। इसे ऐसे थोड़ा सा हिला देंगे चारों साइड से। मीडियम फ्लेम पर ही इसे कुक होने देंगे। खुरमी को थोड़ा सा ऊपर नीचे कर लेंगे कि अच्छे से दोनों साइड से कुक हो जाए। ये हमारी कुरकुरी खुरमी रेडी हो गई है, कलर भी अच्छा आ गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे। अब बाकी सारी इसी तरह हम कुक कर लेंगे। ये देखिए हमारी कुरकुरी खुरमी बन के रेडी हो गई है। इजी रेसिपी थी और सिंपल रेसिपी थी, इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा। यहाँ तक बने रहने के लिए धन्यवाद और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।